Hello दोस्तों, फिर से आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं आप लोगों को MARD प्रोग्राम के MRDE-003 paper के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को बताऊंगा, जो कि आज CHAPTER-3 से होगा और ये CHAPTER-3 का PART-1 होगा। आज पहला पहला पार्ट होगा। तो उससे पहले मैं एक्स्ट्रा मैं आपको कुछ बताना चाह रहा हूँ, जो कि आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। MRDE-003 के CHAPTER-1 जो कि भूधृति प्रणाली और कृषि संरचना है, जिसमें मैं दो video लगभग लगभग बना चुका हूँ। और CHAPTER-2 जिनका नाम है स्वतंत्र भारत में भूमि सुधार, इसमें भी लगभग दो video में PART-1 PART-2 बना चुका हूँ। और CHAPTER-3, अगर इन दोनों में से ऊपर के दो चैप्टर में से अगर आपको video चाहिए तो आप कमेंट करके जरूर बताइए, मैं बनाऊंगा। CHAPTER-3, CHAPTER-3 में है भू सुधार कार्यान्वयन बाध्यताएं एवं संभावनाएं, जो कि मैं आज बताने वाला हूं। इसका आज ये पहला पार्ट होगा, CHAPTER-3 का पहला पार्ट होगा। मतलब अगर कहा जाए सीधे सीधे तौर पे तो MRDE-003 के अंतर्गत आपको तीन चैप्टर पढ़ने हैं। उसमें से पहला चैप्टर जो कि हो चुका है, लगभग इसमें दो video बन चुके हैं, हालांकि पूरा कवर नहीं हुआ है। और आपका दूसरा चैप्टर भी हो चुका है। और तीसरा चैप्टर में आपको आज मैं बताऊंगा, ये तीसरा चैप्टर और MRD003 paper के लास्ट चैप्टर है जो कि मैं आज बताने जा रहा हूँ। इसलिए आप ध्यान से इसको देखिए बिना स्किप किए, ताकि आपके एग्जाम में अच्छी तरह से नंबर आ सके। और एक स्टूडेंट का कहना भी था कि सर फरवरी में मेरा 10 तारीख को एग्जाम है, तो उसके लिए मैं CHAPTER-3 में आ गया ताकि कुछ ना कुछ उनको मिल पाए। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आज का video स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये video मेरा अच्छा लगा हो तो आप इसको like कर दीजिएगा, और इसमें आपको किसी प्रकार का क्वेरी हो तो ज़रूर कमेंट कीजिए, और इसको subscribe करें, साथ ही बेल, बेल आइकन दबा दें ताकि मैं नेक्स्ट video या नेक्स्ट पार्ट जब भी डालूँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। तो बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन की ओर। आज का क्वेश्चन है हमारा, भू राजस्व प्रशासन से आप क्या समझते हैं? मध्यकालीन भारत की प्रमुख भू राजस्व प्रशासन प्रणालियों का वर्णन कीजिए, अथवा मुगल शासकों के काल में भू राजस्व के संग्रहण का वर्णन कीजिए, अथवा मराठों की भूधृति प्रणाली पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। मतलब हमारा कहना है कि इसमें कोई भी अगर क्वेश्चन पूछे अथवा में तो आपको एक ही क्वेश्चन का आंसर देना है, या फिर लगभग सिमिलर होता है। तो इसमें पूछा गया है कि भूधृति या भू राजस्व प्रणाली से रिलेटेड, मतलब भूमि के सुधार या तो भू राजस्व प्रणाली का संग्रहण या फिर भू राजस्व प्रशासन से आप क्या समझते हैं, इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन लिखना है। तो इन सबों क्वेश्चन का जो आपको आंसर लिखना है वो टॉपिक वाइज लिखना है और उसको विस्तार रूप से लिखना है। तो मैं एक एक टॉपिक को समझाता हूँ आपको। पहला टॉपिक है, पहला टॉपिक है कि पहले टॉपिक जानने से पहले आप समझ लीजिए कि भू राजस्व प्रशासन है क्या चीज़ और इस, इससे आप क्या समझते हैं। तो ये है भू राजस्व का अर्थ जो है वो होता है, भू राजस्व का अर्थ भूमि की उपज अथवा पैदावार पर करों की उगाही से होता है। भू राजस्व वह कर होता है जो भूमि पर लगाया गया लगान होता है, जो किसानों से खेती के बदले में एकत्रित किया जाता है। राज्य का यह अंश अथवा भूमि कर अस्थायी रूप से निश्चित नहीं था, यह राज्य के वित्त की आवश्यकताओं के अनुसार बदलता रहता है बदलता रहता है और इसके गुणवत्ता में भी अंतर आती रहती है। मतलब ये साफ साफ है कि भू राजस्व जो है वो किसानों के द्वारा ही दिया जाता था खेती करने के बदले में। तो इसका जो पहला पॉइंट है, भारत में आपके भारत में भू राजस्व प्रशासन क्या है इसके बारे में अब हम जानते हैं। इसके अंतर्गत आर्थिक अस्थायित्व एवं वित्तीय संसाधन किसी भी राज्य के अस्थायित्व को दर्शाते हैं। मध्यकाल में जब उत्तराधिकार का कोई भी कानून नहीं था, तब ताकत ही किसी व्यक्ति के भाग्य का निर्धारण करती थी, जिससे राज्य की गद्दी का उत्तराधिकारी तय होता था। धन उससे भी बड़ा व प्रभावशाली भूमिका निभाता था। उस टाइम जो है धन बहुत ज्यादा भूमिका निभाता था। इस प्रकार इसी दृष्टि से संतुलन कालीन शासकों व मुगलों दोनों ने कर एवं भू राजस्व के संग्रहण पर काफी ध्यान दिया और उस काल में भू राजस्व के संग्रहण पर काफी ध्यान दिया गया ताकि उसके उत्तराधिकारी जो है उन पे शासन कर सकते शासन कर सके और उस राजस्व जो संग्रहण क्या हुआ राजस्व उसको वो अधिकार में लेकर अपने शासन व्यवस्था को अच्छी तरह से चला सके। दूसरा पॉइंट है मुगल कालीन भारत में कर प्रणाली। तो मुगल मुगल शासकों ने राजस्व के कई स्रोतों का दोहन किया है। उन्होंने व्यक्ति पर, उसकी आय पर, धंधे पर तथा संपत्ति पर सीधे कर लगाए हैं। उन्होंने विभिन्न प्रकार के विस्तृत वाणिज्यिक व्यवसाय से पैसा बनाया। उन्होंने विनिर्माताओं पर परोक्ष करों जैसे कि सीमा शुल्क, परिवहन शुल्क, चुंगी, बिक्री कर और उत्पादन शुल्क कर लगाकर काफी धन की उगाही की है। मतलब इसमें भी अगर देखा जाए मुगल काल में भी हर तरह का शुल्क लगाया गया, कर लगाया गया किसानों पे, ताकि वो भू राजस्व से अपना साम्राज्य का विस्तार कर सके। तीसरा पॉइंट हमारा हो जा रहा है वो है आपका मराठों की भू राजस्व प्रणाली से आप क्या समझते तो मराठा अगर कहा जाए तो ये शिवाजी का नाम आ जा रहा। तो शिवाजी जो थे वो मराठा राजा थे। तो शिवाजी के राज्य में अहमदानगर मतलब अहम अहमदनगर अभी जो हो चुका है तथा बीजापुर के सुल्तानों से तथा दिल्ली के शासकों से छीनी गई जमीन शामिल थी। इस प्रकार से महाराष्ट्र में चार अलग अलग राज्यों की भू राजस्व प्रणाली प्रचलित थी। शिवाजी द्वारा उठाया गया पहला महत्वपूर्ण कदम था जमीन का सर्वेक्षण करना, मतलब उनका आकलन करना तथा बाद में काश्तकारों द्वारा देय किराए एवं अन्य देनदारी का आकलन करना। मतलब उनका कहना था कि भूधृति प्रणाली में अगर भू राजस्व का आकलन नहीं किया जाए तो हमें पता नहीं चलेगा कि आखिर भू राजस्व प्रणाली में कितनी भूमि आ रहे हैं और उनका कितना राजस्व लेना है, मतलब उनमें कितना कर लेना है। इससे पहले एक माप होना चाहिए, एक मेजरमेंट होना चाहिए। तो ये मराठे की भू भू राजस्व प्रणाली में ये सब ये कार्य किया गया था, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट था हमारे भू राजस्व प्रणाली में, जो भू राजस्व प्रशासन से भी ये संबंधित है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राचीन भारत में भू राजस्व प्रणाली की संकल्पना का वर्णन कीजिए। इनको हम पहले डिफाइन करते हैं। प्राचीन भारत में भू राजस्व अर्थात अगर कहा जाए लगान, लगान का मुख्य स्रोत था जो कि राज्य द्वारा उपार्जित किया जाता था। मतलब प्राचीन भारत में भू राजस्व का मुख्य स्रोत क्या था, कर था, लगान था, जो कि किसानों से या फिर भूमि होल्डर से लिया जाता था। प्रशासन के खर्चों का भुगतान करने के लिए प्राचीन काल में कराधान या उससे उससे संबंधित जो हमें कर प्राप्त होती थी वो व्यापक प्रणाली प्रचलित। मनु के अनुसार भूमि, ये पहले भी मैंने कहा था आपको कि मनु मनुस्मृति के अनुसार जो है भूमि उसकी जो वन को पहला साफ करता था और उसे भूमि योग बनाता था, और वन्य जीव उसके होते थे जिसके पास तीर है या फिर उसको घायल करने की वो ताकत रखते हैं। ठीक है, इस प्रकार एक ये श्लोक है जो कि मनुस्मृति में कहा गया। एक उक्ति है कि बिना संरक्षण के कोई कराधान नहीं होते हैं। वह राजा जो कर को लगाता है परंतु संरक्षण प्रदान नहीं कर सकता, वह अपने लोगों अर्थात प्रजा का विरोधी बन जाता है और वो शासन व्यवस्था से पतन होने लगता है। मतलब अगर सही तरीके से अगर भू संरक्षण ना किया जाए, उस पर कर ना लिया जाए, तो फिर क्या होता है, वो प्रजा द्वारा बगावत भी होता है राजा के प्रति। तो अगर देखा जाए तो प्राचीन भारत में भू राजस्व प्रणाली की संकल्पना जी तो जो थी वो बहुत ही मजबूत थी। अब हम आ जाते हैं पहला पॉइंट में, भू स्वामित्व आखिरकार है क्या। तो भू स्वामित्व को जानते हैं। तो प्राचीन साहित्य एवं अभिलेखों के अनुसार भू स्वामित्व के बारे में विद्वानों ने विरोधाभासी निर्णय निकाले। मनुस्मृति के एक पद में उल्लेखित है कि पहले जो जमीन साफ करेगा वो उसी का होगा, लेकिन भूमि की निजी भूमि स्वामित्व संबंधी धारणा ऋग्वैदिक काल में भी विद्यमान थी। ठीक है, वहाँ उसमें अगर बताया गया कि कृषि योग्य एवं आवास भूमि या तो किसी व्यक्ति विशेष की होती थी या फिर किसी परिवार की। बिल्कुल सही है, हम कभी भी कृषि योग्य भूमि जो होती है वो किसी व्यक्ति की होती है। यह हमारा भूस्वामित्व का पहला प्रधान पॉइंट है। दूसरा अगर देखा जाए, दूसरा पॉइंट में हमारा भू राजस्व प्रशासन। दूसरा पॉइंट है भू राजस्व प्रशासन। ये क्या है, तो प्राचीन भारत में प्रचलित भू राजस्व प्रणाली अब लोकप्रिय रूप से मानी जाने वाली रैयतवारी से मिलती जुलती है। इस प्रणाली में किसान व्यक्तिगत रूप से स्वयं ही खेती करते हैं, जो गांव के कारीगरों की ही सामान्य रूप से सेवाएं लेते हैं और इस प्रकार से राज्य को गांव के माध्यम से भू राजस्व चुकाते हैं। और इनके भी मतलब जो प्रक्रिया थी, जो भू राजस्व लेने की प्रक्रिया थी, वो बिल्कुल अलग-अलग तरीकों से थी, अलग-अलग रूपों में बांटा गया था उनको। तीसरा हमारा पॉइंट है भू प्रणाली। अब भू प्रणाली, भू प्रणाली तो राधा मुकुंद मुखर्जी के अनुसार गांव में जमीन किसी जाति अथवा उपजाति की ग्रामीण समुदाय वंश अथवा गांव में रह रहे भाई बंधुओं की होती थी। ठीक है, ये जो हमारा है एक राइटर है राधा मुकुंद मुखर्जी, उसके अनुसार जो जमीन होती है किसी जाति, उपजाति या फिर भाई बंधुओं जो कि गांव में रहते थे उसकी होती थी। इसे कभी भी राजा की संपत्ति नहीं माना गया है। राजा को यह अधिकार था कि वह समय समय पर यह पैदावार का हिस्सा प्राप्त कर ले। अभी तक अंग्रेज यह राजस्व संग्रह कर रहे थे तथा उन्होंने तरीके तथा हिस्से के संरचना में परिवर्तन कर लागू किए गए थे और उनका कहना था कि हमें सिर्फ राजस्व चाहिए। मतलब उनका अनुसार राजा को सिर्फ राजस्व चाहिए और भूमि जो होती थी वो या तो गांव के रहने वाले लोगों की होती थी या फिर किसी जाति या फिर उपजाति की होती थी। नेक्स्ट पॉइंट है अस्थायी बंदोबस्त। अब हम जानेंगे कि अस्थायी बंदोबस्त है क्या। तो एक राइटर है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के अनुसार क्या है, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने भारतीय अर्थव्यवस्था में अस्थायित्व लाने की कोशिश की थी, जिसमें वार्षिक जमाबंदी की जगह उन्होंने 10 वर्ष से जमाबंदी लाने की कोशिश की ताकि निरंतर रह सके। मार्च सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में उन्होंने अस्थायी बंदोबस्त नामक अवधारणा को लागू किया। यदि किसी राष्ट्र की समृद्धि तथा खुशहाली ही बुद्धिमानी एवं सफलता का मापदंड है तो लॉर्ड कॉर्नवालिस का अस्थायी बंदोबस्त उन्नीस सौ तिरानवे सबसे सफल उपाय है, जिसे ब्रिटिश राष्ट्र में ने कभी भी भारत में लागू होने नहीं दिया, क्योंकि वो चाहते थे कि मैं भारत में शासन करूं, इसीलिए उसने वो नहीं चाहे कि इस पे किसी प्रकार का सुधार लाया जाए, क्योंकि वो शासन करने की ब्रिटिश राज्य है शासन करने के उद्देश्य में आए हुए, ठीक है। लेकिन अगर देखा जाए तो उन्होंने जो सत्रह सौ तिरानवे का अस्थायी बंदोबस्त नामक अवधारणा को लागू किया था वो वो कृषि से संबंधित था। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है भू अभिलेखों का रखरखाव। तो भू अभिलेखों का रखरखाव, तो राज्यों के मध्य जो भू अभिलेख वे रखते थे तथा विभिन्न रजिस्टरों में पाए जाने वाले विवरणों में काफी विविधता होती थी। भू अभिलेखों का रखरखाव का हम अच्छी तरह से जानेंगे। भू अभिलेखों का रखरखाव जो है वो भूमि से संबंधित विभिन्न आंकड़ों से है, मतलब कितना भूमि है, कौन सा भूमि है, रैयती है या फिर नहीं है या खास जमीन है, उसको अलग अलग पेपरों में करके रखा जाता था, अलग अलग तरीके से रखा जाता था, उनका सर्वेक्षण होता था बीच बीच में, उनसे संबंधित है, जिसका अलग अलग रजिस्टर बनता था। तो राज्यों के मध्य में जो भू अभिलेख हो, रखते थे उन उनमें विभिन्न रजिस्टर पाए जाते थे, जिनमें विभिन्न विवरण एवं विविधता पाई जाती थी। ना तो यह संभव है कि ना ही जरूरी है कि वो एक एक ही हो या फिर तीन चार ही रजिस्टर में वो विविध ही होते थे, अनेक ही होते थे। और उसमें विभिन्न रजिस्टरों में आवश्यक सर्वेक्षण और बंदोबस्त का पूर्ण निरीक्षण करने के पश्चात जो आउटपुट निकलता था उसको लिखा जाता था। और इस प्रकार भू अभिलेखों का जो रख रखाव था वो सुरक्षित रखा जाता था, किसी खास जगह पर रखा जाता था, ताकि भू अभिलेखों में जो संचित संचित उसका मेजरमेंट है वो अच्छी तरह से रह सके और यहाँ वहाँ तभी के राजा या फिर जो शासन कर रहे हैं हमारे देश में उसके पास वो सुरक्षित रह सके और जब भी उसका सर्वेक्षण हो तो वो क्या हो, सेटलमेंट के रूप में वो बाहर आ सके। इस प्रकार अगर कहा जाए तो प्राचीन भारत में भी भू राजस्व प्रणाली की संकल्पना जो थी वो बहुत मजबूत थी। उस टाइम भी भू राजस्व से संबंधित कोई भी जो विचार थे या फिर समस्या थी उसको अलग अलग तरीके से अलग अलग बंदोबस्त करके अस्थायी बंदोबस्त या राजस्व प्रशासन या भू प्रणाली या फिर खुद स्वामित्व भी होते थे या भू अभिलेखों का रख रखाव करके भी उसको अच्छी तरह से सुरक्षित रखा जाता था। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको इससे संबंधित नेक्स्ट video चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और मैं इससे संबंधित नेक्स्ट video बनाऊंगा। और दोस्तों अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो या।